दोस्तों स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बीएसएफ में कांस्टेबल ट्रेड्समैन की भर्ती जो आने वाली है उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। अब तक आप लोगों ने इस भर्ती को देख भी लिया होता, लेकिन कोविड संक्रमण दोस्तों इन दिनों काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, जिसकी वजह से आपकी यही भर्ती नहीं दोस्तों डिले हुई। दोस्तों अलग अलग डिपार्टमेंट में और भी भर्तियां आने वाली थी, सभी भी भर्ती इसकी वजह से डिस्टर्ब हो गई। खैर दोस्तों कोविड संक्रमण तो चलता ही रहेगा, लेकिन बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन की भर्ती कब तक ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, साथ के साथ मैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में भी पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा, जिससे आपकी सभी डाउट क्लियर हो जाए। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की हो तो दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे दोस्तों हर एक इंफॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग आप सभी को मिलता रहे। कुछ लोगों को क्लियर नहीं है कि कांस्टेबल ट्रेड्समैन की सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है। यहाँ पर आप लोग सबसे पहले ये देख लीजिए कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है। सबसे पहले आप लोगों का फिजिकल होता है, फिजिकल के साथ साथ उसी समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाता है। फिर उसके बाद उसी समय दोस्तों ट्रेड टेस्ट होता है। नेक्स्ट फेज में आपका रिटन एग्जाम होता है और थर्ड फेज में आप लोग देख सकते हो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। इसके अलावा आप लोग यहां पर देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें क्या लगता है, केवल टेन पास सभी कैंडिडेट ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा कि आप कौन से ट्रेड से फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। आप जिस भी ट्रेड से फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उस ट्रेड का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। फॉर्म को अप्लाई करते समय दोस्तों आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं रहेगा तब पर भी आप लोग अप्लाई कर पाओगे। केवल ट्रेड टेस्ट के समय ही आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा आप लोग यहां पर देख सकते हैं हाइट के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन है। अगर बात किया जाए पे स्केल के बारे में तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं पे स्केल ठीक ठाक रहता है। ट्रेड्समैन एग्जामिनेशन फी के बारे में बताया गया। सबसे मेन इंफॉर्मेशन आप लोग समझिएगा, अभी तक इसका फॉर्म ऑफलाइन भरा रहा था, लेकिन दोस्तों अब से ज्यादातर संभावित है कि ऑनलाइन फॉर्म भरा जाए, लेकिन इसके रिगार्डिंग दोस्तों कोई फिक्स इंफॉर्मेशन नहीं है, इसीलिए यहां पर ऑफलाइन ही मूड बताया गया है। जॉब लोकेशन के बारे में, पे स्केल के बारे में, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब होती है, यहां पर वैकेंसी के नेम के बारे में बताया गया है। दोस्तों बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन का ऑफलाइन यदि फॉर्म भरा जाता है तो किस प्रकार फॉर्म भरा जाता है यहां पर बताया गया है। अगर बात किया जाए इसमें एज लिमिट के बारे में तो दोस्तों एज लिमिट 18 से 23 साल जनरल वालों की एज मांगी जाती है, ओबीसी वालों को 3 साल का रिलैक्सेशन मिलता है और दोस्तों एससी एसटी वालों को 5 साल का रिलैक्सेशन मिलता है। यहाँ पर दोस्तों आप लोग स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं, ऑफलाइन फॉर्म भराता है तो किस प्रकार डाउनलोड करना रहता है और किस प्रकार फॉर्म भरना रहता है। इन दिनों दोस्तों कोविड 19 का संक्रमण काफी ज्यादा बढ़ गया, इसीलिए दोस्तों कोविड 19 संक्रमण के कारण यह भर्ती नहीं आ पाई, लेकिन दोस्तों इसका आवेदन मांगा जाएगा जल्द से जल्द। ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका notification आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इसका ऑफिशियल notification मई के मध्य में जारी कर दिए जाएंगे और दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन भी उसी समय से स्टार्ट हो जाएगा।
कहने का मतलब है दोस्तों 15 मई के बाद ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका notification आने की पूरी संभावना है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए।